Now let's move to example number six. Say y is equals to, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, मतलब आईआईटी में ऑफ कोर्स आईआईटी में तो इस बात का सेंस बनता ही नहीं है कि वो बोले कि फर्स्ट प्रिंसिपल से बताओ डिफरेंशिएशन क्या होगा। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो उसमें उन्हें थोड़ा पता है कि हमने फर्स्ट प्रिंसिपल से सॉल्व किया है कैसे किया। वो तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन में ही हम इन्फोर्स कर सकते हैं फर्स्ट प्रिंसिपल से सॉल्व करो, ठीक है। बट फिर भी हम कुछ क्वेश्चन ऐसे बना सकते हैं। कोई हमने ऐसे कॉम्प्लिकेटेड सा फंक्शन दे दिया जिसका सीधा सीधा डिफरेंशिएशन नहीं हो रहा है और उसके करस्पॉन्डिंग जो लिमिट आ रहा है, ये ठीक है, फर्स्ट प्रिंसिपल से जब हमने सॉल्व किया तो जो वो लिमिट जिस लिमिट में रिड्यूस हो रहा है उस लिमिट का हम लिमिटिंग वैल्यू अगर एज ए रिजल्ट अलग से दे दें तो ऐसा भी क्वेश्चन हम बनाए बनाए जा सकते हैं कि जो अगर डायरेक्टली डिफरेंशिएट करने बैठो तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाए, ठीक है, फर्स्ट प्रिंसिपल से करें तो जल्दी सॉल्व हो जाए। तो उस तरह के क्वेश्चन थियोरेटिकली जो अभी तक आया नहीं है, but possibility is always there. मेरे से बोला जाए तो I can make a question जिसमें डायरेक्टली डिफरेंशिएट करने में बैठो तो घंटे बर्बाद हो जाए, ये ठीक है, और फर्स्ट प्रिंसिपल से करो तो हो सकता है एक मिनट में हो जाए, अगर मैं उस करस्पॉन्डिंग लिमिट का वैल्यू क्वेश्चन के अंदर ही बता दूं, ठीक है, तो इस पे भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है वैसे, ठीक है, थियोरेटिकली। ये जो क्वेश्चन है ये थोड़ा और डिफिकल्ट सा है, डिफिकल्ट इन द सेंस कि कैलकुलेशन ज़्यादा है, ऐसा तो प्रोसीजर तो पता ही कैसे करते हैं। तो d y by d x वही limit h is tending toward zero, ये ठीक है। पहले तो क्या आ जाएगा, बाद में तो एफ एक्स आता है, x raise to power x, पहले क्या आता है एक्स की जगह ये रख दिया, ठीक है, होल डिवाइडेड बाई एच, ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसमें क्या करें, इसमें कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि हमने लिमिट्स में पहले भी एक दो बार ये बोला है कहीं पे भी अगर वेरिएबल बेस में हो और वेरिएबल ही पावर में हो, ठीक है, तो e raise to power l n वाली चीज़ यूज़ करो। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई भी ऐसे लिखा हुआ है f raise to power g, दोनों वेरिएबल हैं, तो इसको आई कैन राइट डाउन ऐसे करके e raise to power l n इसके आगे जोड़ दिया, ठीक है। फिर this is e raise to power g को आगे ले आए लॉग में, जी को तो यहाँ पे ला सकते हैं, तो अगर g into L N F, तो कहीं पे भी अगर variable raise to power variable आ रहा है पूरे मैथमेटिक्स में, तो हमें ये चीज़ क्लिक कर जानी चाहिए कि variable raise to power variable को तो ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमने वही लिखा, इसमें ये पहले वाला जो टर्म है x plus h raise to power x plus h, ये भी variable raise to power variable है, और ये जो x raise to power x है ये भी variable raise to power variable है। So this is equals to limit h is tending toward zero, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, e raise to power l n X plus h e raise to power l n आगे जोड़ दिया बस, जो भी टर्म है ना, जैसे x plus h raise to power x plus h है तो इसके आगे e raise to power l n जोड़ दिया, minus x raise to power x के आगे भी ई एल एन ये जोड़ दिया, और जो टर्म है वो ऐसे पावर में लिख दिया, होल डिवाइडेड बाई एच। ठीक है, बड़े बड़े एक्सप्रेशन आएँगे इसमें। This is equal to limit h is tending toward zero, इसको लिखा ई रेस टू पावर इस x plus h को यहाँ लॉग में आगे ले आए ऐसे, तो आ जाएगा x plus h l n x plus h minus e raise to power, इसमें भी ऐसे ही हो गया x l n x whole divided by h. ये फिर वही हो गया, कहीं पे अगर e raised power a minus e raised power b दिखाई दे तो दूसरे वाले को बाहर निकाल दो, e raised power a minus b minus one ऐसे लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप पे इसको I can write down, ये e raised power b s को बाहर निकाल दिया, e raised power x l n x, ठीक है, e raised power a, I know bear with me, थोड़ा सा ऐसे ही है, minus x l n x, ये हो गया e raised power a minus b, फिर नीचे माइनस वन अलग से आएगा ऐसे, होल डिवाइडेड बाई एच, ये हो गया। ठीक है, ये वाला एस तो ऊपर से आ रहा है। This is equal to, ये जो e raise to power x l n x है ये बेसिकली कहाँ से आया, इसकी वजह से, ये कहाँ से आया, इसकी वजह से, ये कहाँ से आया, यहाँ से, तो मतलब ये सब तो बराबर ही है। तो इतना बड़ा टर्म ना लिखने की बजाय, क्योंकि इसमें एच तो इन्वॉल्व है नहीं और ये प्रोडक्ट फॉर्म में भी आ गया तो उसको तो बाहर निकाल सकते हैं, तो इसको तो बाहर ले जाके यहाँ लिख दिया और x रेज टू पावर x लिख सकते हैं क्योंकि ये वहीं से आ रहा है। अब इसका रोल खत्म हो गया। Limit h is tending toward zero, ठीक है, अब ये आ गया। अब इसमें क्या हुआ वो हम पहले ही बता चुके हैं कि अगर e रेज टू पावर a minus one लिखा हो और अगर a zero को जा रहा हो तो इसको रिप्लेस करके क्या लिख सकते हैं, a। क्विक कैलकुलेशन में लिमिट्स में एक्सप्लेन किया गया था। ठीक है, तो अब यहाँ पे आ गए। तो ये जो एक्सप्रेशन है ये तुम अपने आप वेरीफाई करके देख लो कि अगर h zero को जाएगा तो ये जीरो को जाएगा, तो यही हमारा a का काम कर रहा है। तो e raised power a minus one, इस ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा है, e raised power a minus one, उस पूरे को हटा के हम केवल a लिख सकते हैं, a मतलब जो भी पावर है, minus x l n x ऐसे लिख सकते हैं, होल डिवाइडेड बाई एच।
ठीक है, x प्लस एच को अगर अलग अलग किया तो न्यूमरेटर में वापस तीन टर्म आ जाएंगे। और जो अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में एक्सप्लेन किया था कि ये वाला एच जैसे ही हमें दिखाई दिया तो हमें पता है कि ये एच जो है वो डिनोमिनेटर वाले एच को नलीफाई कर देगा, तो ये एच जिसके साथ भी आ रहा है उसका लिमिट तो एग्जिस्ट कर ही जाएगा, तो उसको तो हमने सेपरेट कर दिया अलग। So this is equal to x raise to power x, limit h is tending toward zero. ठीक है, ये h into L N x plus h ये तो अलग कर दिया क्योंकि हमें दिख रहा है कि ये तो एडजस्ट कर ही जाएगा बिकॉज ये डिनोमिनेटर वाले एच को नलीफाई कर देगा। दूसरा क्या, बाकी के क्या बचा, एक तो बचा x into L N of x plus h और एक बचा एक्स एल एन एक्स, इनको अलग कर दिया। तो limit h is tending toward zero, इन दोनों में क्या होगा, एक्स कॉमन आ जाएगा, तो L N x plus h minus L N x whole divided by h, ये हो गया। अब ये इफेक्टिवली दो क्वेश्चन हो गए लिमिट के। तो पहले में तो क्या होगा, ये एच और h cancel is equal to x raise to power x. अगर ये एच जीरो को जा रहा है तो L N x plus h ही बचा, बस केवल ये टर्म बचा। अगर इसमें एच जीरो को जाए तो ये टर्म पूरा कहाँ जाएगा, एल एन एक्स को, तो इसका लिमिट तो एल एन एक्स आ गया, plus limit h is tending toward zero. ठीक है, इसमें हमने क्या किया, इसको लिखा एक्स इंटू दोनों लॉग को मिला लिया वही L N a minus L N b वाला फॉर्मूले से, तो वो आ जाएगा one plus h upon x whole divided by h. ठीक है, इसमें भी हमने बोल रखा है कि अगर L N one plus a लिखा है, अब ये तो सेपरेट क्वेश्चन हो गया, अब इसकी तरफ तो देखना ही नहीं है हमें, तो बस इस क्वेश्चन पे कॉन्सेंट्रेट करना है लिमिट निकालने के लिए। तो हमने कुछ ऐसे बोला रखा है कि अगर एल एन ए लिखा हुआ है और अगर ए वन को जा रहा है, दिख रहा है कि एच अगर जीरो को जाएगा तो ये लॉग के अंदर का आर्ग्यूमेंट कहाँ है, वन, वन को जाएगा, तो ए माइनस वन लिख सकते हैं हटा के, चाहे तो ऐसे बोल दिया। और इस वाले केस में तो बाई चांस क्या हुआ कि अगर मैं इस एक्स को नीचे ले जाऊं तो फिर ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला ही बन गया। ये जो एच अपॉन एक्स है, अगर एच जीरो को जा रहा है तो ये एच अपॉन एक्स जीरो को जाएगा। ठीक है, तो ये तो ऐसे हो गया L N of one plus y upon y, जिसमें वाई जीरो को जा रहा है, तो वो तो स्टैंडर्ड फॉर्मूले से वन होता है। ठीक है, तो चाहे वैसे बोल दो स्टैंडर्ड फॉर्मूले से, चाहे हमने क्या बोला जो अभी बोला, limit h is tending toward zero x into L N, L N a को हमने क्या बोला था कि अगर कहीं पे लिखा है एल एन ए तो that can be replaced with a minus one. बस कंडीशन क्या क्या होता है कि एक तो ये ए वन को जाना चाहिए, दूसरा लॉग का टर्म पूरे एक्सप्रेशन के प्रोडक्ट में आना चाहिए। पूरा एक्सप्रेशन मतलब पूरा लिमिटिंग एक्सप्रेशन, तो यहाँ पे लिमिटिंग एक्सप्रेशन तो ये, तो इसमें तो ये लॉग का टर्म प्रोडक्ट में आ रहा है, किसी के साथ जोड़ वोड़ नहीं रखा है, तो इसमें तो लॉग को हटा के ए माइनस वन कर सकते हैं।
ठीक है, ए माइनस वन मतलब इसमें से एक घटा दिया, तो अगर one plus h by x में से एक घटाओगे तो वन वन कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा, एक्स और एक्स कैंसिल, एच और एच कैंसिल। ठीक है, तो यहाँ तो केवल वन बचा, तो आंसर कितना आ गया finally, x raise to power x l n x plus one. ठीक है, ये कहाँ से आया? ओरिजिनल क्वेश्चन क्या था? ओरिजिनल क्वेश्चन ये था कि एक्स रेज टू पावर एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, वो हमने फर्स्ट प्रिंसिपल से निकाल के बताया कि ये होगा, x raise to power x का डेरिवेटिव क्या होगा, x raise to power x l n x plus one, ये होगा। ये वैसे हम इसी चैप्टर में आगे चल के बोलेंगे याद करने के लिए, अभी भी याद कर सकते हो, अभी से याद कर लिया। ठीक है, this is the answer. तो फर्स्ट प्रिंसिपल वाले हमने कुछ एग्जाम्पल सॉल्व किए। ठीक।